नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में Time & Work का जो सेकंड पार्ट है उसे स्टार्ट करने जा रहे हैं। इससे पहले वाली जो वीडियो है उसके अंदर हमने एक से लेके बारह क्वेश्चन कर लिए थे और इस वीडियो में हम तेरह से लेकर चौबीस क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। जो Rakesh Yadav सर हैं उनके जो क्लास नोट्स हैं अर्थमेटिक पहले हम कंप्लीट कर रहे हैं। दोनों ही मीडियम में ये वीडियो होने वाली है, मतलब जो क्वेश्चन होंगे वो इंग्लिश मीडियम में भी होंगे और हिंदी में, यानी बायलैंग्वेज आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं, यानी कि जो क्वेश्चंस हैं वो आपको मिल जाएंगे प्रैक्टिस के लिए इसी क्लास नोट्स के। और सॉल्यूशन जो है मैं बहुत अच्छे से आप लोगों को कवर ऑलरेडी करवा चुका हूँ पार्ट वन में बारह तक, और इसमें भी हम कोशिश करेंगे आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ में आए और आप अच्छे से क्लास नोट्स को समझ पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये सेकंड पार्ट है Time & Work का। हमने सबसे पहले Time & Work ही उठाया, सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट होता है इसलिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन यानी कि जो इस वीडियो का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, और वैसे देखा जाए तो Time & Work का थर्टीन क्वेश्चन है। तो इसमें बोला गया है कि two candles of same height can burn completely in four hours and six hours respectively. If both start burning at the same time at their respective constant speed, then find after how much time ratio of the height become two ratio three. मतलब सिंपल अगर इसको हिंदी में समझाऊं कि देखिए दो मोमबत्तियां हैं, मैं आप लोगों को यहाँ पर मोमबत्ती बना के भी दिखा देता हूँ, ठीक है। दो मोमबत्तियां हैं, एक बार मान लेना ये मोमबत्ती है, एक ये रही, सेम हाइट है उनकी, बोला गया है कि सेम हाइट है, और कहते हैं कि उनको सेम टाइम पे जलाया जाता है। ऐसा नहीं है कि इसको पहले जला दिया इसको बाद में जला दिया, भाई सेम हाइट है, उनको जलाया जाता है। तो ये ए मोमबत्ती है और ये बी मोमबत्ती है। तो कहा जाता है कि जो ये ए मोमबत्ती है पूरी कंप्लीट जल जाती है चार घंटे में, इसको पूरा चार घंटे जलता है, लगता है मतलब कि अपने आप को पूरा बर्न करने में। वहीं ये वाली जो मोमबत्ती है, बी जो मोमबत्ती है, इसको छः घंटे लगते हैं कंप्लीट बर्न होने में, यानी कंप्लीट जलने में। तो इसने बोला कि भाई साहब इन दोनों को सेम टाइम पे जलाया जाता है, तो कब उनकी जो हाइट का जो रेशियो है वो टू रेशियो थ्री हो जाएगा। मतलब कि ये चार घंटे में जल रही है तो यानी ये जल्दी जलेगी, ये छः घंटे में जल रही है यानी कि ये लेट जलेगी। भाई लेट जलेगी इसका मतलब ये हुआ कि भाई ये इसने हमने इसको जलाया तो इसकी कुछ हाइट ख़त्म हो गई, इसको हमने जलाया तो इसकी हाइट कुछ ख़त्म हो गई। मान ले इसकी हाइट यहाँ तक चली गई और इसकी हाइट यहाँ तक चली गई, तो ये इसकी हाइट जो बची रह गई टू और इसकी हाइट बची रह गई थ्री। तो ये कितने टाइम में हो जाएगा ये क्वेश्चन में पूछा गया है।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट रहता है कि भाई साहब जो आपके सामने दिया गया है, जो आपको समझ में आ रहा है स्टेटमेंट में, उस पर काम करना। तो समझ ये आ रहा है कि ऐसा मान लीजिए ए काम कर रहा है और बी काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ए काम कर रहा है और बी काम कर रहा है, कितने घंटों में? ये चार घंटों में काम कर रहा है, और ये कितने घंटों में काम कर रहा है? ये छः घंटों में काम कर रहा है। इनका एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम आएगा आपके सामने कितना, इनका आएगा आपके सामने बारह। तब एलसीएम आपने बारह लिया तो इसका जो एफिशिएंसी है, ए की जो एफिशिएंसी है वो आपके सामने जो निकल कर आएगी वो तीन निकल कर आएगी, और बी की जो एफिशिएंसी वो दो निकल कर आएगी। तो यहाँ पर आप देखिए इनकी जो लेंथ है, आप मान लीजिए इनकी जो दोनों की जो लेंथ है वो इनका एलसीएम ही है, यानी कि let the length the let the length of both candles, क्योंकि सेम है तो आप मान लीजिए बारह यूनिट उनकी लेंथ हो गई, ठीक है। अब ये बारह यूनिट आपको लेंथ टोटल दी गई है। अब बारह यूनिट ए की है और बारह ही यूनिट बी की है। अब इस बारह यूनिट में आपके सामने ये जो एफिशिएंसी है एक तरीके से स्पीड ही हुई ना भाई, ये स्पीड ही हुई। एक घंटे में जल रही है मान लीजिए तीन यूनिट, एक घंटे में तीन यूनिट जल रही है ए वाली, और बी वाली दो यूनिट जल रही है एक घंटे में। तो यहाँ पर मान लीजिए एक्स टाइम में ये पहुँच जाएंगी, इनका जो रेशियो है वो टू रेशियो थ्री हो जाएगा। भाई इसकी तीन को मल्टीप्लाई करवा दो एक्स से, माइनस बारह में यहाँ पर माइनस करेंगे बारह में से, और यहाँ पर टू की मल्टीप्लाई करवा दो एक्स से, और यहाँ पर इनके सामने जो है इनकी रेशो दी गई है वो रख देते हैं टू रेशो थ्री। आप रेशो को बाय में भी रख सकते हैं, जो होता है ना कि बटे में, इसमें भी रख सकते हैं फ्रैक्शन में। तो ये देखिए इसको फिर से समझिए, ये टोटल लेंथ थी ए की और बी की। भाई टोटल लेंथ में से मैं माइनस कर देता हूँ, कितनी माइनस कर देते हैं भाई, मान लीजिए वो एक्स टाइम में पहुंच जाती हैं, एक्स टाइम में पहुंच जाती हैं दो, और मान लीजिए ये बी वाली जो है वो एक्स टाइम में पहुंच जाती है तीन, इसकी स्पीड दो है, इसकी स्पीड तीन है, इससे आ गया। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये हो गया आपके सामने थर्टी सिक्स माइनस का nine x is equal to यहाँ पर ट्वेंटी फोर माइनस का फोर एक्स। अब यहाँ पर इधर लेकर आएंगे, ये वाला यहाँ पर लेके आएंगे, ये यहाँ पर लेके आएंगे, तो देखिए यहाँ रह जाएगा बारह इज इक्वल टू माइनस का फोर, ये माइनस का उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस, इसके साथ एक्स है नाइन एक्स, तो यहाँ पर यहाँ बारह बचेगा, यहाँ पर आएगा आपके सामने प्लस का फाइव एक्स, और एक्स की वैल्यू आएगी बारह बटे पाँच, यानी कि दो सही एक बटे दो सही दो बटे पाँच, यानी टू आवर्स। ये तो दो घंटे हो गए, टू आवर्स। ये दो बटे पाँच जो बचे हैं, आप इसको एक काम करिए, आपको इसको मिनट में कन्वर्ट कर लीजिए। आप जब इसको मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो आपके सामने ट्वेंटी फोर मिनट्स आ जाएंगे।
तो ये हो गया आपके सामने कि भाई ये कब, किस टाइम में कितने टाइम बाद जो है वो टू रेशो थ्री पहुंच जाएंगे, तो दो घंटे चौबीस मिनट बाद जो इनकी लेंथ की जो रेशो वो दो रेशो थ्री हो जाएगी। तो ये आपके सामने थर्टीन क्वेश्चन और इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन ये आपके सामने एक्सप्लेनेशन होगी। अब ऐसा ही एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, आप वो खुद प्रैक्टिस करिए ताकि आप लोगों के समझ में आ जाए कि किया क्या गया है। तो एक बार वीडियो को पॉज करिए और वही सेम क्वेश्चन है, स्टेटमेंट वही सेम है, बस इसके अंदर जो न्यूमेरिक वैल्यू है वो चेंज कर दी गई है ताकि आप लोगों इसके ऊपर प्रैक्टिस कर सको। एक बार वीडियो पॉज करिए और करने की कोशिश करिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने इस क्वेश्चन को किया होगा। तो अब मैं करवा देता हूँ। देखिए वही सेम चीज़ रहेगी कि two candle of same height can burn complete in twelve hours and twenty hours respectively, कि भाई दो मोमबत्तियां हैं वो पूरी जल जाती हैं, एक तो बारह घंटे में जल जाती है और एक बीस घंटे में जल जाती है। ये बोथ स्टार्ट बर्निंग टुगेदर, भाई दोनों को सेम टाइम पे जलाया गया, उनकी रिस्पेक्टिव स्पीड पे वो जल रही हैं, तो बताइए कि कब उनकी जो हाइट का जो रेशो है वो थ्री रेशो फाइव हो जाएगा। वही सेम कॉन्सेप्ट है। तो हम मान लेते हैं कि ये ए मोमबत्ती है, ये बी मोमबत्ती है। ए जो मोमबत्ती है भाई साहब वो कितनी देर में जल जाती है कंप्लीट, बारह आवर्स में। बी जो मोमबत्ती है वो कितनी देर में जल जाती है, वो जल जाती है भाई साहब ट्वेंटी आवर्स में। इनका एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम आप जब लेंगे इनका एलसीएम आएगा सिक्सटी। एक तरीके से यही जो है वो एलसीएम जो है यही आप मान लीजिए लेट द लेंथ, जो लेंथ है वो यही है आपके सामने सिक्सटी। अब देखिए अब ये जो है वो जल रही है बारह घंटे में, बी जो है वो जल रही है बीस घंटे में, तो लेंथ आपके सामने सिक्सटी, सिक्सटी आ गई। तो यहाँ पर आप जब निकालेंगे तो यहाँ पर इसकी जो एफिशिएंसी है या जो जलने की स्पीड है पर आवर की, वो आपके सामने फाइव यूनिट निकल कर आएगी। इसकी जो निकल कर आएगी वो थ्री यूनिट निकल कर आएगी। क्लियर। अब देखिए वही सेम करेंगे भाई, सिक्सटी जो लेंथ थी मान लिए भाई दोनों की सिक्सटी लेंथ है, सेम लेंथ तो उसने बोला है ना, कहाँ बोला ये देखिए सेम हाइट, सेम हाइट मान लो या सेम लेंथ, सेम एक ही बात हो गई। तो यहाँ पर देखिए इसने बोला सिक्सटी लेंथ है, हमने मान लिया मतलब सिक्सटी लेंथ है, तो सिक्सटी में से हमने फाइव एक्स माइनस कर देंगे, यहाँ पे सिक्सटी में से थ्री एक्स माइनस कर देंगे। ये फाइव के ये स्पीड है, ये एक्स क्या है, ये टाइम है। तो अब हमारे सामने इसकी रेशो बन के आएगी थ्री रेशो फाइव, यही बोला था हमें, यही बनाना था, हमने रख दिया। तो अब मल्टीप्लिकेशन करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ये यहाँ ये यहाँ, तो यहाँ आएगा 300 माइनस का पच्चीस एक्स इज इक्वल टू एक सौ अस्सी माइनस का नौ एक्स। तो ये यहाँ लेके आ जाइए, ये यहाँ लेके आ जाइए, तो यहाँ पर आएगा 120 इज इक्वल टू 25, उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, इसमें माइनस करिए नाइन एक्स, तो ये आएगा आपके सामने सिक्सटीन एक्स यहाँ आएगा आपके सामने 120, तो एक्स की वैल्यू आएगी 120 बटे सिक्सटीन। आप इसको काटेंगे तो 30, यहाँ आएगा चार, यहाँ पंद्रह और यहाँ दो, यानी पंद्रह बटे दो, यानी कि साढ़े सात घंटे, साढ़े सात घंटे जो है वो लगेंगे इनको थ्री रेशो फाइव में पहुंचने में इनकी लेंथ का। तो ये हो गया आपके सामने सेकंड क्वेश्चन, यानी कि फोर्टीन्थ क्वेश्चन। सेम क्वेश्चन थे, मतलब कि जो पहले वाला क्वेश्चन था सेम क्वेश्चन ये वाला है। अब थोड़ा सा इससे हट के जो क्वेश्चन आपको दिया गया है उसको करने की हम कोशिश करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक बार इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, एक बार वीडियो पॉज करिए, खुद करने की कोशिश करिए, हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। फिर आप इस क्वेश्चन को समझिए, अगर नहीं हो रहा है तो भी अच्छी बात है, एटलीस्ट आपने ट्राई किया है। तो चलिए वीडियो पॉज करिए। ओके, उम्मीद करता हूँ कि आपने वीडियो पॉज की होगी। देखिए वीडियो पॉज करके खुद एक बार ट्राई करना काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है कि आप लोग इस क्वेश्चन को कर पा रहे हैं, वरना फिर तो वही बात है, आपके सामने वीडियो चल रही है, आप खुद ट्राई नहीं कर रहे हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसमें बोला गया है, देखिए 15 क्वेश्चन है, इसके 5 पार्ट है, ठीक है। तो आप यहाँ देखिए, 3 मैन ए बी सी, 3 आदमी है ए बी सी, किसी काम को 10, 12 और 15 दिन में कर सकते हैं रिस्पेक्टिवली। तो आप यहाँ पर एक काम करिए, जो 3 आदमी है ना, यहाँ पर हम लिख लेते हैं पर्सन्स, ठीक है, ये पर्सन हो गए। अब यहाँ पर कौन कौन से पर्सन हो गए, ये ए है, ये बी है और ये सी है, 3 पर्सन हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर हम लिख लेते हैं जो वो डेज लगा रहे हैं, कितने डेज लगा रहे हैं भाई साहब। ए जो है वो 10 दिन लगा रहा है, बी जो है वो 12 दिन लगा रहा है, सी जो है वो 15 दिन लगा रहा है। बहुत बढ़िया। अब इनकी एफिशिएंसी ले लेते हैं, 10 12 15 की एफिशिएंसी नहीं, इनका जो एलसीएम है, एलसीएम बोले तो एक तरीके से वर्क आएगा। हम क्वेश्चन को बाद में पढ़ेंगे, जो हमारे सामने दिया गया ना उस स्टेटमेंट को हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो 10 12 और 15 की जो एलसीएम आएगा वो 60 आएगा, और इनकी जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी, एफिशिएंसी जो निकल कर आएगी, ए की जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी वो आएगी आपके सामने 6, बी की जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी वो आपके सामने 5, और सी की जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी वो 4। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये हो गई हमारे सामने। तो ध्यान रखना, ए की एफिशिएंसी कितनी है, 6 है, बी की एफिशिएंसी, ये एफिशिएंसी है, इसी से हमें काम करना है, ओके, इसको ध्यान रखना। बी की एफिशिएंसी कितनी है, 5 है, और सी की एफिशिएंसी कितनी है, 4 है। अब क्वेश्चन पढ़िए, कहता है कि if A B C start work together, भाई A plus B plus C ने काम करना शुरू किया एक साथ, छः प्लस पाँच प्लस चार यानी कि ये होगी पंद्रह, पंद्रह की एफिशिएंसी से वो काम कर रहे हैं।
After two days A left the work, दो दिन बाद ए काम छोड़ के चला जाता है। And next after two days C also left the work, उसके दो दिन बाद जो है वो सी काम छोड़ के चला जाता है। Then find in how many days the whole work will be completed in how many days. भाई साहब इसने बोला कि ए जो है दो दिन बाद काम को छोड़ के चला जाएगा, सी जो है इसके दो दिन के बाद काम छोड़ के चला जाएगा, मतलब जब ए काम छोड़ के जाएगा उसके दो दिन बाद सी काम छोड़ के चला जाएगा। तो बताइए ये जो काम है, काम कितना आपके सामने सिक्सटी, ये काम कितने दिन में कंप्लीट होगा? तो देखो A plus B plus C, भाई दो दिन तक तो ए रहेगा ना इनके साथ, दो दिन तक ए रहेगा तो एफिशिएंसी कितनी है इन तीनों की, पंद्रह, पंद्रह यानी कि काम कितना हो जाएगा तीस। फिर ए छोड़ के चला गया, अब उसके दो दिन बाद सी छोड़ के जाएगा, यानी दो दिन तक तो बी प्लस सी अब काम करेंगे, दो दिन तक काम करेंगे। देखिए ये दो दिन, ये दो दिन, अब टोटल कितने दिन हो जाएंगे, चार दिन हो जाएंगे ना। अब गिनते रहिए दिन भी। फिर यहाँ पर कौन आ जाएगा, बी आ जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इनका बी प्लस सी का काम करवा लेते हैं। बी प्लस सी यानी कि नौ, यानी कि अट्ठारह। अब बाकी बचा काम कौन करेगा, अब बाकी बचा काम करेगा बी। कितना बचा रह गया काम, देखिए तीस काम कंप्लीट कर दिया था इन दो दिन में, फिर दो दिन में फिर अठारह काम कंप्लीट कर दिया था, यानी कि अड़तालीस वर्क तो कंप्लीट हो गया था। टोटल वर्क कितना था, सिक्सटी, टोटल वर्क सिक्सटी था, जिसमें से अड़तालीस हमने कर लिया, तो हमारे सामने वर्क कितना रह गया, ट्वेल्व। तुम्हारे सामने वर्क क्या रह गया, ट्वेल्व। अब बी ही उस काम को करेगा, यानी बारह काम को करेगा वो, कितनी की एफिशिएंसी से, पाँच की एफिशिएंसी से। कितने दिन में कर लेगा, दो सही दो बटे पाँच की, पाँच दिन में। तो अब देखिए टोटल कितने दिन लग गए, यही पूछा गया है। तो टोटल डेज जो है वो लग गए आपके सामने, देखिए दो दिन ये वाले, दो दिन ये वाले और दो सही दो बटे पाँच ये वाले, यानी कि दो प्लस दो प्लस दो सही दो बटे पाँच, यानी कि छः सही दो बटे पाँच डेज जो है वो आपको लग गए काम कंप्लीट करवाने में। तो ये हो गया आपके सामने फिफ्टीन का फर्स्ट पार्ट, जिनके सामने आपके after two days, after two days. अब इसमें भी हम स्टेटमेंट में थोड़ा चेंज करते चलेंगे, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, अलग-अलग टाइप के इसमें करवाए गए हैं। तो अब आते हैं अगले टाइप के ऊपर, यानी कि फिफ्टीन के सेकंड पार्ट के ऊपर। एक बार ये जो क्वेश्चन है आप खुद करिए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसमें स्टेटमेंट में थोड़ा बहुत चेंज किया गया है और स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें बोला गया है A B C start work together, भाई तीनों ने काम करना शुरू किया। A B left the work two days before the completion of the work, then then the whole work will finish in how many days.
ये क्वेश्चन थोड़ा पहले आ गया, मतलब कि जो टाइप है सेकंड, जो इसका पार्ट है फिफ्टींथ का सेकंड पार्ट है वो थोड़ा पहले आ गया, इसको बाद में आना चाहिए था। एक मिनट में अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि उसके अंदर क्या बोला गया है। इसमें नहीं है, चलिए कोई ना कोई ना, इसी से कर लेते हैं। तो देखिए पहले था आफ्टर आफ्टर, लेकिन अब बिफोर आ गया। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन को करने का तरीका क्या है, देखिए काम तो वही है हमारे सामने भाई, ए की एफिशिएंसी कितनी है, छः है, बी की एफिशिएंसी कितनी है, पाँच है, सी की एफिशिएंसी कितनी है, चार है, ये एफिशिएंसी पता है। टोटल वर्क हमको पता है कितना है, सिक्सटी है। अब स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना है। देखिए A B work start together, A B C ने तीनों ने काम करना शुरू कर दिया एक साथ। अब तीनों ने काम करना शुरू कर दिया एक साथ, तो अब क्या किया कि भाई ए बी जो है वो काम छोड़ के चले जाते हैं भाई, काम खत्म होने के दो दिन पहले ही। अब बिफोर लिखा है, दो दिन काम पहले ही छोड़ देते हैं वो। अब बताइए कि काम कितने दिन में खत्म होगा। अब यहाँ पर जो एक क्वेश्चन मैंने आप लोगों को अभी करवाया है ना, ये इसका एक शॉर्ट वे भी है, वो भी मैं करवाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को क्वेश्चन समझा देता हूँ। तो देखिए ए बी सी ने काम करना शुरू कर दिया, तीनों मिलके काम करते हैं, लेकिन दो दिन पहले जो है वो काम छोड़ के चले जाते हैं। सर दो दिन बाद छोड़ के जाते तब तो हम इनको काम करवा लेते, लेकिन ये तो दो दिन पहले काम छोड़ के जा रहे हैं, तो क्या होगा। तो आप मान लीजिए ना, let the work let the work completed completed in X days. मान लीजिए एक्स डेज में काम कंप्लीट हुआ है। एक बार एक्स से मैं आप लोगों को करवा रहा हूँ ये चीज़ समझाने के लिए। तो देखिए ए प्लस बी ने दोनों ने दो दिन पहले काम छोड़ दिया, तो मान लीजिए इन दोनों ने काम किया एक्स माइनस टू डेज तक, मतलब इनकी एफिशिएंसी कितनी है, इसकी छः है, इसकी पाँच है, यानी ग्यारह, ठीक है। प्लस सी ने तो भाई साहब हर दिन ही काम किया होगा, तो सी की एफिशिएंसी है चार, तो फोर एक्स। तो टोटल काम कितना हुआ होगा ये सब मिलके करेंगे तो भाई कितना ही काम होगा जितना हमने एलसीएम लिया था, तो सिक्सटी। तो देखिए ग्यारह एक्स माइनस का बाईस प्लस का four x is equal to sixty. ये बाईस यहाँ चला जाएगा, ये चार इस ग्यारह में ऐड हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह एक्स, तो ये बाईस यहाँ पर जाके प्लस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा आपके सामने एट्टी टू। तो x equal to eighty two divide by में फिफ्टीन। अब आप करेंगे तो आठ दो दस किस में जाएगा या किसी में जा रहा है क्या, ये तो नहीं जा रहा किसी में भी, तो आप इसको कर लीजिए पंद्रह पंद्रह चौका साठ, पंद्रह छिक्का, पंद्रह छिक्का में जा सकता है क्या पिच, नहीं नहीं ये पंद्रह छिक्का, पंद्रह छिक्का नब्बे नहीं, पंद्रह पंजे जाएगा पिचहत्तर, तो पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पिचहत्तर इसमें से माइनस हम कर देंगे तो यह आ जाएगा आपके सामने सात, यहाँ आएगा पंद्रह, ठीक है। तो ये आपके सामने आ गया पाँच सही सात बटे पंद्रह डेज, ये टोटल डेज लग जाएंगे इस काम को ख़त्म करने में। क्लियर, यानी ये x की वैल्यू आ गई आपके सामने। अब किसी को x नहीं मान के करना तो कैसे करें सर, तो इस चीज़ को समझिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको शॉर्ट वे करवा रहा हूँ, यानी जो आप लोगों को एग्जाम में फॉलो करना है या जो आपको नोट्स में दिया मिलेगा शॉर्ट वेज। शॉर्ट वे में क्या है, तो देखिए भाई साहब, टोटल वर्क आपके सामने है सिक्सटी, ठीक है, टोटल वर्क आपके सामने है सिक्सटी, इसको कर लेते हैं, ठीक है, टोटल वर्क आपके सामने सिक्सटी है। अब देखिए ए प्लस बी से ना, अब देखिए ए बी और सी, मान लीजिए यहाँ से काम तीनों ही स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, ये तीनों ही काम स्टार्ट कर रहे हैं और ये काम जो है वो यहाँ ख़त्म हो रहा है। भाई सी तो लगा ही रहा था ना, लेकिन ये ए और बी जो है यहाँ तक पहुँचे नहीं, ये कहीं पर रुक गए, वो हमें नहीं पता कहाँ रुक गए, लेकिन ये यहाँ तक तो नहीं पहुँचे, यहाँ तक नहीं पहुँचे तो यानी कि ये जो दिन जो है वो कितने दिन पहले छोड़ गए थे, दोनों ही टू डेज पहले जो है वो काम को इन दोनों ने छोड़ दिया था, टू डेज पहले, दो दिन पहले ही काम छोड़ दिया था। तो अब समझिए सी तो पूरा कंप्लीट कर गया, पूरे कंप्लीट दिन तक लगा रहा, लेकिन इनका हमें ये नहीं पता इन्होंने कितने दिन पहले छोड़ दिया, मतलब कितने दिन तक काम किया, इनका हमें ये जरूर बता दिया कि दो दिन पहले इन्होंने काम छोड़ दिया। एक स्टेटमेंट जो है इन्होंने, अब इस चीज़ को समझने का तरीका ये होता है कि मैं, मैं कहता हूँ कि मेरे पास बीस रुपये हैं, मेरे पास बीस रुपये हैं। अब कोई मुझसे पूछे, अगर ए मुझसे पूछे भाई साहब मेरे पास कितने रुपए, तो मैं कहूँगा मेरे पास दस से दस रुपये ज़्यादा है, दस से दस रुपये ज़्यादा है, तो बात हो गई बीस रुपये कहने की तो वही होगी। अगर अब मुझसे बी पूछे भाई साहब मेरे पास कितने रुपए, तो मैं कहूँगा यार मेरे पास पचास से तीस रुपये कम है, मैंने इसको ये बोल दिया। तो देखा जाए तो मेरी तो वैल्यू तो वही वही बना रहा हूँ ना, स्टेटमेंट यहाँ पे चेंज हो रही है, इसका मतलब तो वही है। आपको इसको समझने की देरी है कि भाई साहब ये दो दिन बोल रहा है, ये पहले की बात बोल रहा है। तो आप एक काम करिए ना, इससे ए और बी से पूरा कंप्लीट ही दिन काम कंप्लीट करवा लीजिए, यानी कि दो दिन भी काम कंप्लीट करवा लीजिए। तो दो दिन इन दोनों से अगर आप काम करवाएंगे, यानी ये छः से और इस पाँच से दो दिन अगर काम करवाएंगे, पाँच ग्यारह, यानी कि ग्यारह के इनकी एफिशिएंसी से दो दिन तक ये काम करेंगे तो बाईस ये काम कर देंगे, और ये बाईस आप इसमें ऐड कर दीजिए, ठीक है। इसको समझने का तरीका है कि अगर आपको सामने बिफोर दिया मिले तो आप समझिए जितने दिन बिफोर है उतने ही दिन उनसे एडवांस काम करवा लीजिए और उस टोटल काम में उसको ऐड कर दीजिए। अब ये 82 वर्क जो है, 82 वर्क है वो तीनों से डिवाइड करवा दीजिए, यानी कि ये पाँच पंद्रह, पंद्रह से इसको आप डिवाइड करवाएंगे, पंद्रह से आप डिवाइड कराएंगे, वही पाँच सही सात बटे पंद्रह, आंसर आपके सामने निकल कर आएगा। ठीक पहले वाला जो क्वेश्चन मैंने कराया ना, उसका जो शॉर्ट वे है वो ये है। तो देखिए टोटल वर्क तो आपके सामने कितना दिया है, पंद्रह, साठ दिया है। अब यहाँ पर देखिए ए की एफिशिएंसी छः है, बी की एफिशिएंसी पाँच है और सी की एफिशिएंसी चार है। जैसे जैसे दिया उसको करवा लीजिए। दो दिन बाद ए काम छोड़ के चला जाता है, तो ए का दो दिन का वर्क जो है इसमें से माइनस कर दीजिए। भाई कितना दिन, दो दिन, तो क्या नहीं कि छः की एफिशिएंसी से दो दिन काम करेगा यानी बारह। फिर बी छोड़ के चला जाता है दो दिन बाद, बी मतलब कि सी, सी छोड़ के चला जाता है दो दिन बाद, किसके दो दिन बाद, ए के दो दिन बाद, यानी टोटल उसने चार दिन तक काम किया ना। तो यानी अब आप यहाँ पर सी के चार दिन का काम कंप्लीट करवा लीजिए। सी का चार दिन का मतलब है चार चौक सोलह, ये सोलह भी काम कंप्लीट करवा लीजिए। यानी कि इन दोनों को ऐड करिए, ये कितना हो गया आपके सामने एट और टू। अब टोटल में से इसमें से माइनस कर दीजिए, माइनस करेंगे तो आपके सामने निकल कर आएगा ये दो, ये तीन, बत्तीस। तो अब ये देखिए बत्तीस जो वर्क है वो किसके द्वारा करवाया गया, ये बी के द्वारा ही किया गया। वो शुरू से लेकर आखिर तक ही रहा ना भाई, शुरू से लेकर आखिर तक लगा रहा। तो यानी कि आप इसको डिवाइड कर दीजिए फाइव से, जब आप इसको फाइव से डिवाइड करेंगे छः सही दो बटे पाँच ही आपके सामने आएगा। देखिए एकदम से कोई चीज़ आपको समझ नहीं आएगी, उसको टाइम लगेगा। इसको आप बार-बार देखेंगे, आपको जो क्वेश्चन है आप उसको पढ़ेंगे, फिर से एक बार कोशिश फिर करेंगे, तो आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आएंगी कि ये शॉर्ट वे क्या है। बाकी जिन लोगों को ये जैसे जिस तरीके से डिटेल से कराया गया है वो समझ में आ रहा है तो अच्छी बात है, क्योंकि डिटेल के बाद आप जब शॉर्ट वे पे जाएंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो इतना दिमाग पे बर्डन नहीं डालना है। तो ये हो गया आपके सामने सेकंड क्वेश्चन, फिफ्टींथ का सेकंड। या बातें फिफ्टीन के थर्ड के ऊपर। देखिए if A left the work two day before the completion of the work, B left the work three days before the completion of work, then find out how many days work will be completed. अब यहाँ पे कंप्लीटेड आना था, ठीक है, क्योंकि पैसिव वॉइस लगी है। तो देखिए ए जो है फिर वही ए की एफिशिएंसी लिख लेते हैं, बी की एफिशिएंसी ए की छः है, बी की पाँच है और सी की चार है। फिर वही वही सेम क्वेश्चन है, हमें कहेंगे कि सर आप बार बार एफिशिएंसी क्यों नहीं निकाल रहे, जब हमने ऑलरेडी निकाल ली है तो फ़ायदा क्या बनता है उसका बार बार एफिशिएंसी निकालने का। तो टोटल वर्क आपके सामने दिया है, टोटल वर्क आपके सामने दिया है सिक्सटी यूनिट। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, फिर वही है, आप मान लीजिए लेट डेज में जो काम कंप्लीट हुआ वो एक्स था, तो यहाँ पर ए है, बोला गया है दो दिन पहले काम छोड़ के चला जाता है, तो ए की एफिशिएंसी छः है, दो दिन पहले काम छोड़ के चला जाता है, नहीं x minus two days. B जो है वो तीन दिन पहले काम छोड़ के चला जाता है, तो भाई साहब बी की मैं कर लेता हूँ प्लस बी की एक्स माइनस का तीन, यानी टोटल जो डेज थे जिनमें खत्म हो रहा था उससे तीन दिन पहले काम छोड़ के चला जाता है। सी का मैं कर लेता हूँ, सी जो है वो भाई साहब हर दिन लगा रहता है, तो छः इसकी ओ, इसकी कितनी एफिशिएंसी है चार, तो फोर एक्स। टोटल काम आपके सामने सिक्सटी आएगा। जब आप इसको करेंगे तो यह आएगा सिक्स एक्स माइनस का twelve plus five x minus का फिफ्टीन प्लस का four x is equal to sixty. ये ट्वेल्व और ये फिफ्टीन प्लस हो जाएंगे, ये सत्ताईस आएगा, सत्ताईस माइनस का सत्ताईस इसमें जाके प्लस हो जाएगा, ये आएगा एट्टी सेवन। यहाँ पर आप देखिए ये छः और ये पाँच और ये चार, ये हो जाएगा आपके सामने पंद्रह, पंद्रह x equal to eighty seven. X की वैल्यू हम निकालेंगे एट्टी सेवन डिवाइड बाय फिफ्टीन, ये आएगा आपके सामने, फिर वही जाएगा ये आपके सामने पिचहत्तर पे, आ, तो ये पाँच आएगा, यहाँ पर माइनस करेंगे पिचहत्तर तो एक कर दो बारह अरे पंद्रह, पाँच सही बारह बटे पंद्रह डेज, ये आपके सामने पाँच सही, अरे गलत कर दिया, गलत कर दिया, ये कट रहा है ना, काट देते हैं इसे, कट रहा है ये, ये दो, ये नौ, ये पाँच, ठीक है। तो ये आ गया आपके सामने तीन पे कट गया ना, तो ये आपके सामने आ गया उनतीस बटे पाँच, यानी पाँच सही चार बटे पाँच डेज, तो इतने दिन में ये काम कंप्लीट हो जाएगा। एक वे तो ये है, दूसरा वे ये है कि भाई साहब आपके सामने टोटल वर्क जो दे रखा है, टोटल वर्क जो दे रखा है वो सिक्सटी दे रखा है। इसमें ए जो है वो दो दिन पहले काम छोड़ के जा रहा है, तो ए से दो दिन का काम एडवांस में करवा लो ना, तो ए की एफिशिएंसी छः है तो बारह, बी जो है वो तीन दिन पहले काम छोड़ के जा रहा है तो बी का एडवांस काम करवा लो ना, बी यानी कि पंद्रह, तो और ये काम टोटल ऐड कर दीजिए, ये सत्तासी बनकर आएगा। और यहाँ से फिर से वही काम कर लीजिए, इन तीनों की एफिशिएंसी ऐड करके डिवाइड कर दीजिए, वही आपके सामने आंसर निकल कर आएगा। ऐसे भी कर सकते हैं, क्लियर। बाकी जिनको ये डिटेल से समझ आ रहा है डिटेल से कर लो, धीरे धीरे इस शॉर्ट ट्रिक पे आ जाना। ये शॉर्ट ट्रिक क्या है, ये इसी से बन के आई है, कोई अलग से इजाद नहीं हुई है ये चीज़, क्लियर। अब आते हैं फोर्थ पार्ट के ऊपर, फिफ्टीन के फोर्थ पार्ट के ऊपर। बोला गया ए बी सी दोनों तीनों ने काम करना शुरू किया। A left the work after two days, B left the work one day before the completion of work. अब यहां पर देखिए क्या है, अब इसमें ए जो है वो आफ्टर लिखा है, बी जो है वो बिफोर लिखा है, इस चीज को आपको समझना है, ठीक है। तो वही सेम है, ए की एफिशिएंसी छः है, बी की एफिशिएंसी पाँच है, सी की एफिशिएंसी चार है। तो देखिए टोटल वर्क कितना है आपके सामने, सिक्सटी है। लेट यहाँ पर कर लीजिए लेट, अरे क्यों नहीं चल रहा, लेट वर्क जो है वर्क कंप्लीटेड, वर्क कंप्लीटेड कितने दिन में भाई, मान लीजिए एक्स डेज में जो है वो काम खत्म हो रहा है। तो आप देखिए यहाँ ए है, यहाँ बी है और यहाँ सी है। भाई ए ने कितने दिन, भाई दो दिन बाद, अब यहाँ पर आप एक्स माइनस टू मत कर देना, क्यों, क्यों ना करें, अरे यहाँ पर लिखा है ना कि दो दिन तक, दो दिन बाद वो चला जाता है, यानी ए ने दो दिन तक तो किया ना, ए गुना छः गुना दो प्लस में, अब बी जो है वो दो दिन, एक दिन पहले छोड़ के चला जाता है, तो अब यहाँ हमें नहीं पता ना उसने कितने दिन तक काम किया, तो एक्स माइनस वन कर लीजिए, इसकी एफिशिएंसी पाँच प्लस इसने तो हर टाइम ही काम किया है तो फोर एक्स हो गया, टोटल वर्क आप आपके सामने सिक्सटी हो गया, तो छः दूनी बारह प्लस फाइव एक्स, अरे क्या हो रहा है इसको माइनस का, इसको बीच में झटके लग रहे हैं क्या, माइनस का फाइव प्लस का four x is equal to sixty, तो यहाँ पर ये माइनस हो जाएगा, ये सात आएगा, यहाँ पर ये नौ आएगा, ये सात उसमें जाके माइनस हो जाएगा, ये फिफ्टी थ्री आ जाएगा। अरे चल नहीं रहा ये फिफ्टी, एक मिनट एक मिनट, इसको बीच में ना दौरे पड़ जाते हैं, फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री आएगा ना, कहीं गड़बड़ कर दूं मैं, आ, इसमें बारह में से पाँच गए, सात आ गए, सात इसमें से माइनस हो जाएगा तो तिरपन आ गया, हाँ ठीक है, nine x is equal to तिरपन, तो एक्स की वैल्यू आएगी फिफ्टी थ्री डिवाइड बाय में नाइन, कहीं कट रहा है, कट तो नहीं रहा है, तो ये जाएगा पाँच पे पैंतालीस, पैंतालीस यानी कि आठ यहाँ पर आएगा नौ, यानी कि ये आ गया आपके सामने पाँच सही आठ बटे नौ डेज। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है आपके सामने कि भाई साहब आप एक काम करिए ना, आपको टोटल वर्क तो पता ही है, टोटल वर्क तो आपको पता ही है, टोटल वर्क है आपके सामने सिक्सटी, ठीक है, टोटल वर्क आपके सामने सिक्सटी है। तो देखिए ए जो है वो दो दिन तक जो है वो काम करता है, तो ए का आप दो दिन का काम हटवा दीजिए, माइनस का बारह करवा लीजिए, तो यहाँ आएगा आपके सामने आठ और यहाँ आपके सामने अड़तालीस, ये तो आ गया आपके सामने लेफ्ट वर्क। और अब बी जो है वो एक दिन पहले काम छोड़ के जा रहा है, तो बी का एक दिन का काम इसमें ऐड करवा लीजिए, तो बी की एफिशिएंसी पाँच है तो पाँच इसमें आप ऐड करवा लीजिए, तो ये हो गया आपके सामने कितना आ गया आपके, अरे मैं सही तो कर रहा हूँ ना, हाँ ठीक है, बी का एफिशिएंसी यहाँ पर आपके सामने इसमें जब आप ऐड कराएंगे तीन फिफ्टी थ्री, तो फिफ्टी थ्री, अब ये जो फिफ्टी थ्री है ये आप कंप्लीट काम करवा लीजिए बी प्लस सी यानी कि नाइन, फिर से वही आपके सामने आंसर आएगा फाइव सही एट बाय नाइन, तो मतलब कि इतने दिन लग जाएंगे इस काम को ख़त्म होने में। तब आते हैं इस फिफ्टींथ क्वेश्चन के लास्ट पार्ट के ऊपर। इसमें बोला गया है कि ए बी सी तीनों काम करना शुरू करते हैं एक साथ, और three days after three days A left the work, C left the work four days before the completion of work. अब यहाँ पर जो है वही सेम, अब आप क्वेश्चन पिछले वाला देखेंगे ना, वही सेम इसमें करवाया गया है। एक बार वीडियो पॉज करके इस क्वेश्चन को करने की ट्राई करिए, ठीक है। चलिए करते हैं। आपके सामने पता है कि ए की एफिशिएंसी सिक्स है, बी की एफिशिएंसी फाइव है, सी की एफिशिएंसी आपके सामने फोर है। टोटल यूनिट या फिर जो एलसीएम है या जो वर्क है जो हमने मान रखा है वो आपके सामने कितना है, वो सिक्सटी है। बोला गया है कि चार दिन पहले सी छोड़ के चला जाता है और तीन दिन बाद जो है वो ए छोड़ के जाता है, ठीक है। टोटल जो काम कंप्लीट करने में दिन लगे वो बताने हैं। तो मान लीजिए लेट डेज जो है वो काम खत्म होने में लगे एक्स डेज, ठीक है, वर्क कंप्लीट हुआ एक्स डेज में। तो भाई साहब ऐसा है कि यहाँ ए है, यहाँ बी है, यहाँ सी है। ए ने तो भाई तीन दिन काम किया, इसका तो सीधा सीधा ही हिसाब है। ए ने तीन दिन काम किया तो ए को तीन दिन काम करवा लेते हैं, यानी कि छः गुना तीन प्लस बी जो है वो बी जो यहाँ पर तो हर टाइम लगा है क्योंकि इस बार सी छोड़ के जा रहा है, तो हर टाइम बी ने काम किया है तो बी प्लस मतलब कि फाइव मल्टीप्लाई में एक्स यानी फाइव एक्स। फिर सी अब छोड़ के जा रहा है, सी की एफिशिएंसी चार है तो एक्स माइनस का यहाँ पर चार दिन पहले छोड़ के जा रहा है तो चार, और टोटल वर्क आपके सामने सिक्सटी है। तो ये अठारह आया, ये फाइव एक्स आया, प्लस का ये फोर एक्स माइनस का सिक्सटीन, इधर आया आपके सामने सिक्सटी। अब ये माइनस है सिक्सटीन प्लस का अठारह है तो यहाँ पर दो आएगा, दो उधर जाके माइनस हो जाएगा तो ये फिफ्टी एट आएगा, ये नाइन एक्स आ जाएगा। तो x is equal to fifty eight divide by में नाइन, तो ये आपके सामने आएगा चौवन, ये आ गया आपके सामने, हाँ नौ छिक चौवन, और यहाँ पर आएगा चार और नौ, ठीक है, छः सही चार बट्टे नौ दिन जो है यहाँ पर लग जाएंगे। अब इसको जो है देख लीजिए कोई गड़बड़ तो नहीं हुई होगी, मैंने तो कोशिश की है कि इसमें कोई गड़बड़ ना हुई हो। ओके, देखिए कई कई बार स्टेटमेंट लिखने में शायद मुझे गड़बड़ होगी, यहाँ पर बी भी हो सकता है, वो आप देख लीजिए, लेकिन क्वेश्चन ऐसे ही होना है। ओके, तो छः सही चार बटे नौ दिन यहाँ पे लग जाएंगे। इसको करने का दूसरा तरीका फिर वही सेम है, तो टोटल वर्क आपको पता ही है, टोटल वर्क आपके सामने कितना है, साठ है। ए जो है वो तीन दिन बाद छोड़ के जा रहा है, तो ए का तीन दिन का काम जो है वो आप एक काम करवा लीजिए, ए थ्री डेज वर्क जो है इसमें से माइनस करवा लीजिए, यानी कि अठारह इसमें से जब हम माइनस कराएंगे तो आपके सामने बचेगा दो और ये चार, बयालीस। अब जो है सी जो है वो चार दिन पहले काम को छोड़ के जा रहा है, तो इसमें सोलह काम आप इसमें ऐड करवा लीजिए। तो आप जिसमें इसमें सोलह काम ऐड करवाएंगे तो फिफ्टी एट, ये fifty eight divide by divide by आप नाइन करवा लीजिए। जब आप नाइन करवाएंगे तो आपके सामने आंसर वही सेम निकल कर आएगा। तो ये ऐसे भी कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप लोगों के फिफ्टींथ क्वेश्चन जो है वो समझ में आया होगा, इसके सारे पार्ट्स आपको समझ में आ गए होंगे। अब आते हैं, देखिए इसमें सिक्सटीन आना था क्वेश्चन जो अगर आप देखेंगे ना तो Class Notes के अंदर, तो इन्हीं पार्ट्स को 16, 17, 18 ऐसे कुछ नाम दे रखा है। क्वेश्चन वही है, ऐसा नहीं है कि आपको वो नहीं करवाए गए हैं। आप सोचें नाइनटीन्थ कहाँ से आ गया, 15 चल रहा था, वो उसी में कम, उसी में नाम दे दिए गए थे। तो यहाँ देखते हैं, बोला गया है कि ए बी और बी सी और सी ए किसी काम को 12, 15 और 20 दिन में कर लेते हैं। तो बताइए कि वो तीनों मिलके उस काम को कितने दिन में करेंगे। तो देखिए ए बी वही काम करेंगे हम, इनका जो है ये पर्सन्स हो गए, यहाँ पर डेज हो गए, यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे या कहेंगे एक तरीके से वर्क आ जाएगा, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, एफिशिएंसी लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए ए प्लस बी कितने दिन में करते हैं, ये आपके सामने दे रखा है कितना दिन, 12 दिन। बी प्लस सी कितने दिन में करते हैं, ये कितना दे रखा है आपके सामने, 15 दिन। और सी प्लस ए कितने दिन में करते हैं, ये 20 दिन दे रखा है आपके सामने। और इनकी जो है एफिशिएंसी क्या आएगी, इनकी जो एफिशिएंसी, एफिशिएंसी नहीं, जो एलसीएम वो कितना आएगा, आप मान लें 60 आएगा। तो इनकी एफिशिएंसी निकल कर आएगी ए बी की 5, बी सी की 4, सी ए की कितना 3। तो अब आप ये काम करिए, इन तीनों को ऐड कर लीजिए, यानी कि A plus B, B plus C plus C plus A, इधर कर लीजिए five plus four plus three, ये हो गया आपके सामने। तो देखिए एक बार ए ये रहा, एक बार ए ये रहा, एक बार बी ये रहा, एक बार बी ये रहा, एक बार सी ये रहा, एक बार सी ये रहा, यानी कि हर चीज़ दो दो बार आई हुई है। तो मैं ऐसे कर सकता हूँ two A two B two C, ये कितना आ जाएगा आपके सामने 12। 2 कॉमन निकाल लेते हैं तो आपके सामने आएगा A plus B plus C is equal to 12। ये 2 यहाँ चला जाएगा, इसको डिवाइड कर देंगे, A plus B plus C is equal to six आएगा। तो यानी कि A plus B plus C की जो एफिशिएंसी है वो कितनी आई, 6 आई। टोटल वर्क कितना आपके सामने 60 है। उसने यही पूछा है कि तीनों मिलकर अगर काम करेंगे तो कितने दिन में कर देंगे, तो 60 डिवाइड बाय 6 यानी कि 10 डेज जो है वो लग जाएंगे काम कंप्लीट करने में। अगर वो इंडिविजुअल का पूछता तो इंडिविजुअल हम कर लेते। तो देखिए इंडिविजुअल कैसे, A plus B plus C छः दिन दे रखे हैं, 6 की एफिशिएंसी आई हुई है। तो आप देखिए बी प्लस सी की एफिशिएंसी कितनी है, इन तीनों की एफिशिएंसी, इन दोनों की एफिशिएंसी कितनी है, 4 है। ए प्लस चार छः है, तो ए की एफिशिएंसी कितनी आएगी, 2 आएगी। ए की एफिशिएंसी 2 आ गई। तो बी की एफिशिएंसी कितनी आएगी, बी की एफिशिएंसी आएगी भाई साहब ए प्लस बी जब 5 है जिसमें से ए 2 है तो बी की कितनी आ जाएगी, 3 आ जाएगी आपके सामने, ठीक है। वहीं बी प्लस सी में कितनी आएगी, जब बी 3 है तो सी कितना आएगा, 1 आ जाएगा। इंडिविजुअल भी ऐसे आप निकाल सकते हैं क्योंकि अब जो क्वेश्चन स्टार्ट होंगे वो इंडिविजुअली स्टार्ट हो जाएंगे। ओके, तो देखिए A plus B, B plus A, C plus B plus C, C plus A, वही दस बारह बीस में कर सकते हैं। In how many day alone. अब देखिए इसमें पूछा गया कि वो अकेले उस काम को कितने दिन में कर सकते हैं। वही सेम कॉन्सेप्ट है। देखिए एक काम करिए, पहले आप करिए, मैं तो करवा ही दूंगा, एक बार आप जब ट्राई करेंगे तब बहुत सही रहेगा। ओके देखिए ए प्लस बी वही सेम चीज करेंगे हम। ओके यहाँ पर आपके सामने डेज लिख देते हैं, यहाँ पर एलसीएम लिख देते हैं, यहाँ पर आपके सामने एफिशिएंसी लिख देते हैं। अब देखिए ए प्लस बी कितने दिन में कर रहे हैं, ए प्लस बी कर रहे हैं दस दिन में, बी प्लस सी कितने दिन में कर रहे हैं, ये बारह दिन में कर रहे हैं, सी प्लस ए कितने दिन में कर रहे हैं, ये बीस दिन में कर रहे हैं। तो दस बारह बीस, इनका एलसीएम कितना आएगा, वही साठ आएगा। यहाँ छः इसकी एफिशिएंसी आ जाएगी ए बी ए बी की, और बी सी की एफिशिएंसी आ जाएगी आपके सामने पाँच, सी ए की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी। फिर वही सेम कॉन्सेप्ट है, इन तीनों को जो जोड़े हैं इन तीनों जोड़े को जोड़ देते हैं, A plus B plus B plus C plus C plus A, यहाँ पर आएगा छः प्लस पाँच प्लस तीन, इनको जोड़ेंगे, देखिए ट्वाइस दो दो बार आएगा, तो एक काम कर रहा हूँ मैं सीधा ही निकाल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ आपके सामने ग्यारह और एक चौदह, A plus B plus C की जो एफिशिएंसी आई आपके सामने वो सेवन आई। अब देखिए ए की एफिशिएंसी क्या होगी, ए की एफिशिएंसी भाई साहब देखिए बी प्लस सी की एफिशिएंसी आपको दे रखी है पाँच, ये जब पाँच है तो ए की कितनी है, दो है। बी की एफिशिएंसी कितनी आएगी, तो बी की देखिए बी की एफिशिएंसी आएगी आपके सामने, कहाँ गया, हाँ बी की एफिशिएंसी देखिए सी ए की एफिशिएंसी तीन दे रखी है, सी और ए की एफिशिएंसी आपको तीन दे रखी है, तो बी की कितनी होगी, चार होगी, और सी की सी की ऑलरेडी आप निकाल सकते हैं। देखिए जब पाँच बी प्लस सी की पाँच है और जिसमें बी चार है तो सी की क्या होगी, एक होगी। अब हर एक का अपने को पता है, हर एक का अपने को पता है, तो देखिए इसकी दो की एफिशिएंसी है, साठ काम है तो ये कर देगा तीस दिन में। वहीं इसकी चार की एफिशिएंसी है तो साठ काम है, चार की एफिशिएंसी से ये कर देगा उसको पंद्रह दिन में। यहीं सी की एफिशिएंसी एक है तो साठ काम है, एक की एफिशिएंसी से उसको कर देगा वो साठ दिन में। तो ये हो जाएगा आपके सामने इंडिविजुअल निकालने का तरीका कि वो कैसे एक एक अलग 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 वो काम कितने दिनों में करेंगे। सेम कॉन्सेप्ट आपके सामने फिर से यहाँ पे रखा गया है कि A plus B, B plus C, C plus A किसी काम को बारह, आठ और दस दिन में कर रहे हैं, तो बताइए कि वो अकेले उस काम को कितने दिन में करेंगे। तो देखिए वही सेम कॉन्सेप्ट है, एक बार फिर से आप ट्राई करिए। ये कॉन्सेप्ट, ये ये क्वेश्चन जो है अभी पीछे करवाया है वही चीज़ है ये, ऐसा नहीं है कि इसमें कुछ अलग करवा दिया गया। ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि आपने इसको करने की कोशिश की होगी। तो देखिए करते हैं इसको, यहाँ लिख लेते हैं ए प्लस बी, यहाँ लिखते हैं बी प्लस सी और यहाँ लिखते हैं हम सी प्लस ए।
ओके, यहाँ हम टेबल बना लेते हैं अपनी जो अब तक हम बना रहे थे। यहाँ डेज आ जाएंगे, यहाँ वर्क या फिर कह लें कि एक तरीके से एलसीएम आ जाएगा, और यहाँ आपके सामने क्या आ जाएगी, एफिशिएंसी आ जाएगी। तो देखिए ए प्लस बी कितने दिन में कर रहे हैं, बारह दिन में। बी प्लस सी कितने दिन में कर रहे हैं, आठ दिन में। और सी प्लस ए कितने दिन में कर रहे हैं, दस दिन में। तो इनके आप एलसीएम लेंगे तो इनका एलसीएम आपके सामने आएगा एक सौ बीस, ठीक है, एक सौ बीस आएगा। यहाँ इसके सामने एफिशिएंसी आएगी दस और इसकी जो एफिशिएंसी आएगी एक सौ बीस बटे आठ, तो ये आएगा आपके सामने दो, ये तीस, ये पंद्रह। बी प्लस सी की एफिशिएंसी आ जाएगी पंद्रह और इसकी आ जाएगी बारह। कुछ कॉमन तो नहीं रहेगा ना, हाँ ठीक है। इनकी एफिशिएंसी आ गई आपके सामने ये। अब पूछा गया है कि वो अकेले उस काम को कितने दिन में करेंगे, तो इन तीनों को हम जोड़ेंगे तो आपको पता है कि twice of A plus B plus C बनता है, और इसके सामने जो एफिशिएंसी आएगी ये आपके सामने आएगी थर्टी सेवन, थर्टी सेवन, ये टू इसके नीचे जाएगा तो ये आपके सामने साढ़े आठ बन के एफिशिएंसी आएगी। नहीं, और एक मिनट, एक मिनट, साढ़े आठ कैसे आएगी भाई, ये आएगी आपके सामने साढ़े अट्ठारह, साढ़े अट्ठारह, ए प्लस बी प्लस सी की जो एफिशिएंसी आएगी वो साढ़े अट्ठारह बन के निकल कर आएगी। तो अब देखिए ए प्लस बी सी की एफिशिएंसी आपके सामने साढ़े अठारह बन के आई। सी की एफिशिएंसी क्या होगी, देखिए ए प्लस बी जब दस है, ए प्लस बी प्लस जब दस है, ये जब दस है तो सी कितना होगी, ऑब्वियसली सी साढ़े आठ होगी, तो सी की एफिशिएंसी साढ़े आठ है। ओके, और वहीं बी प्लस सी, एक मिनट रुकिए, देखिए ये देखिए ए प्लस सी जो है यहाँ पर देखिए ए प्लस सी बारह है, ए प्लस सी बारह है, जिसमें से ए जो है साढ़े आठ है, ए साढ़े आठ है। मान लीजिए भाई किसी के पास बारह, दो बंदों के पास बारह रुपए, एक के पास साढ़े आठ है, तो दूसरे के पास कितने होंगे भाई, यहाँ पर आपके सामने आएंगे साढ़े तीन, भाई यहाँ पर आपके सामने आएंगे साढ़े तीन। और बी देखिए, देखिए भाई ए जो है साढ़े तीन है तो बी कितना होगा, बी होगा आपके सामने साढ़े छः, बी होगा साढ़े छः। इनको करें तो क्या आएगा आपके सामने सोलह एक सत्रह बटे दो, ये आएगा आपके सामने तीन दूनी छः, एक सात, सात बटे दो, ये आएगा आपके सामने छः दूनी बारह, बारह एक तेरह बटे दो। ठीक है, ये होगी आपके सामने एफिशिएंसी। अब वर्क जो है वो टोटल कितना है आपके सामने एक सौ बीस, तो अब सी कितने दिन में करेगा, तो एक सौ बीस बटे सत्रह, ये दो ऊपर चला जाएगा। ए कितने दिन में करेगा भाई साहब, ए करेगा एक सौ बीस बटे सात गुना दो ऊपर चला जाएगा। सी बी कितने दिन में करेगा, बी करेगा 120 बटे तेरह, ऊपर दो चला जाएगा। तो इसको आपको सोल्व कर लेंगे तो आपके सामने आंसर निकल कर आ जाएगा। क्लियर? तो ये हो गया आपके सामने ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम चलते हैं हमारे बाईसवें क्वेश्चन की तरफ। बाईसवें क्वेश्चन में बोला गया है A B C can do any work in six days while B alone can do this work in sixteen days. B plus C in ten days, find in how many day A और बी कितने दिन में उस काम को करेंगे। हिंदी में इस क्वेश्चन को समझाऊं तो देखिए, बोला गया है कि ए बी सी किसी काम को तीनों मिलके, देखिए तीनों मिलके किसी काम को छः दिन में कर देते हैं। तो यहाँ लिख देता हूँ A plus B plus C, वही हम टेबल बना लेते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ डेज लिखेंगे, यहाँ वर्क लिखें, यानी कि जो एलसीएम लेते हैं वो लिखेंगे, और इसके बाद जो है एफिशिएंसी लिख देंगे। ठीक है, तीन बंदे हैं, तीनों का ध्यान रखेंगे हम। देखिए ए प्लस बी जो है वो किसी A plus B plus C किसी काम को छः दिन में करते हैं। वहीं बोला गया है बी अकेला, ये देखिए अलोन, बी अकेला उस काम को सोलह दिन में कर देता है, बी अकेला उस काम को सोलह दिन में कर देता है। और बी प्लस सी, अब देखिए बी प्लस सी उस काम को कितने दिन में कर देते हैं, बी प्लस सी उस काम को कहाँ गया, कुछ गड़बड़ होगी क्या, दस दिन में कर देते हैं। बी प्लस सी उस काम को दस दिन में कर देते हैं। तो छः सोलह दस ये आपके सामने आ गए डेज। अब इनकी एलसीएम लेंगे तो छः सोलह दस, इनका एलसीएम लेने चलते हैं तो ये जाएगा तीन आठ और पाँच, ये आपके चालीस अस्सी दो सौ चालीस, ये दो सौ चालीस है आपके सामने एलसीएम आ गया। A plus B plus C की जो एफिशिएंसी आपके सामने निकल कर आएगी वो चालीस, ये आपके सामने निकल कर आएगा दो सौ चालीस बटे कितना है सोलह है, ये गया आपके सामने चार, ये आपके सामने आ गया कितना भाई साहब, ये आपके सामने आ गया साठ, ये आ गया पंद्रह। बी की अकेले की एफिशिएंसी पंद्रह आ गई, बी प्लस सी ये आपके सामने आ गई चौबीस। तो देखिए बी प्लस सी चौबीस है, अकेला बी कितना है उसके अंदर, अकेला बी जो है उसके अंदर पंद्रह है, तो सी कितना है नौ, सी नौ है, तो ए बी कितना है, A plus B plus C चालीस है, जिसमें से सी नौ है, तो ए प्लस बी कितना हो गया आपके सामने थर्टी वन हो गया। तो डेज कितने लग जाएंगे भाई, पूछा यही गया है ना कि ए प्लस बी मिलके उस काम को कितने दिन में करेंगे, तो ए प्लस बी मिलके उस काम को दो सौ चालीस बटे इकतीस डेज में उस काम को कंप्लीट करेंगे। कंप्लीट आया समझ में? तो ये हो गया आपके सामने ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन।
अब आते हैं हम ट्वेंटी थर्ड। अच्छा, एक तरीके से प्रैक्टिस के लिए मैंने डाल रखा है, ये क्वेश्चन आपको करना है। देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, वही A plus B, B plus C, C plus A किसी काम को बीस, तीस, चालीस दिन में करते हैं, वो अकेले मिलके उस काम को कितने दिन में करेंगे। बहुत इजी क्वेश्चन है, तो ये आप लोगों को करना है। ये प्रैक्टिस के तौर पे मैंने डाला है, यहाँ पर कुछ भी ना, मैंने यहाँ पर नंबर देखेंगे, नंबरिंग नहीं की है, ये अलग से मैंने आप लोगों को डाल दिया ताकि आप लोग ये क्वेश्चन कर लें। ओके, करिए, और अगली वीडियो के अंदर जब पार्ट थ्री है तो उसमें वहाँ पर या फिर इसी में आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिख सकते हैं। अब यहाँ पर आते हैं ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पे। अब ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है, इसको समझना है। देखिए A plus B, B plus C किसी काम को बारह और सोलह दिन में करते हैं। If A work for five days and B work for seven days and C complete the remaining work in thirteen days. कहता है कि भाई साहब ए जो है वो पाँच दिन तक काम करता है और बी जो है वो सात दिन तक काम करता है और सी जो है वो बाकी बचे काम को तेरह दिन तक कर देता है। तो बताइए सी अकेला उस काम को कितने दिन में कर पाएगा कंप्लीट काम को। तो देखिए जो आपके सामने दिया है ना, पहले तो उस पर खेलिए। ए प्लस बी और बी प्लस सी आपके सामने ये दो ही दे रखे हैं जोड़े, इनके ऊपर ही आपको खेलना है। तो देखिए एक मिनट, ये तो मैंने कुछ और ही कर दिया भाई साहब, एक मिनट इसको रफ कर देते हैं। रफ हो गया ना, चलिए हो गया होगा अपने हो गया। ओके, यहाँ पर डेज लिख देते हैं, ये एलसीएम आ जाएगा, यहाँ पे एलसीएम आएगा, यहाँ पर आपके सामने एफिशिएंसी आएगी। तो ए प्लस बी जो है वो बारह दिन में कर रहे हैं और बी प्लस सी उस काम को सोलह दिन में कर रहे हैं। इनकी एफिशिएंसी आएगी आपके सामने फोर्टी एट, इनकी एफिशिएंसी नहीं, एलसीएम आएगा फोर्टी एट, एफिशिएंसी आएगी ए बी की आपके सामने फोर और बी प्लस सी की तीन। अब यहाँ पर इंडिविजुअल एफिशिएंसी नहीं है, इंडिविजुअल एफिशिएंसी नहीं है तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ तो देखिए ए जो है वो पाँच दिन तक करेगा, बी जो है वो सात दिन तक करेगा और सी जो है वो रिमेनिंग काम थर्टीन डेज तक करेगा। ये जो डेटा आपके सामने जो दे रखा है ना, इसी में आप लोगों को खेलना है। इसी में खेलना कैसे है तो देखिए ए जो है वो पाँच दिन तक करेगा और बी जो है वो सात दिन तक करेगा। तो काम कर लीजिए ना, एक बार आप इन दोनों को एक साथ काम करवा लीजिए, आपके पास पाँच दिन तो है, पाँच दिन तक काम करवाइए, फिर उसके बाद आप लोग बी प्लस सी को काम करवा लीजिए।
मतलब क्या है, मतलब ऐसे देखिए ए प्लस बी को आप काम करवाइए पाँच दिन तक। पाँच दिन तक कैसे, क्योंकि भाई साहब देखिए इनको डेज में एडजस्ट तो करना पड़ेगा ना, क्योंकि आपके पास इंडिविजुअल एफिशिएंसी नहीं है। इंडिविजुअल एफिशिएंसी नहीं है तो आपको इनको जोड़े में चलाना पड़ेगा, और जोड़े में चलाना पड़ेगा तो आपके सामने जो डेज दिया गया है उसी के अकॉर्डिंग चलाना पड़ेगा। तो पाँच दिन तक तो एक काम कर ही रहा है, तो आप इसके सात दिन में से पाँच दिन इधर ले आइए, दो दिन यहाँ बच जाएंगे, ठीक है, दो दिन यहाँ बच जाएंगे। तो देखिए पाँच दिन तक हम इनको काम करवाएंगे, ए प्लस बी को एफिशिएंसी कितनी है चार, तो चार यानी कि काम हो जाएगा आपके सामने बीस। फिर भाई साहब ए चला गया, अब बी बच गया, तो यहाँ से आप ए सी को घसीट लाइए यहाँ पर, सी को यहाँ पर घसीट लाएंगे। पाँच दिन तो इसने बी के ए के साथ काम कर लिया, अब या बी प्लस सी कर लीजिए, दो दिन बचे हैं आपके सामने, दो दिन ही तो रहा करेगा अब काम बी। भाई सात दिन करना था, पाँच दिन ए के साथ मिलके कर गया। अब यहाँ पर यह थोड़ा ना लिखा है उन्होंने अकेले अकेले कर लिया, भाई साहब उन्होंने जैसे रखा हो उसमें सिर्फ ये बात लिखी गई, ये सात दिन तक काम किया, ए ने पाँच दिन तक काम कर लिया। हम इसी डेटा से खेल रहे हैं। तो देखिए एक काम करिए, आप इस दो दिन तक इन दोनों को एक साथ काम करा लीजिए तीन की एफिशिएंसी के साथ। तो देखिए यहाँ पर छः काम हो गया, तो टोटल काम आपके सामने अड़तालीस, छब्बीस काम आपने करा लिया। अब सी के पास कितने दिन बच गए भाई, दो दिन इसको दे दिए तो ग्यारह दिन इसके पास बच गए, तो ग्यारह दिन ही इसके पास बचे। अब इसने रिमेनिंग काम जो है वो ग्यारह दिन में काम किया, कि रिमेनिंग काम कितना रह गया, तो देखिए बीस प्लस छः छब्बीस काम कर चुके हैं, छब्बीस काम कर चुके हैं, रिमेनिंग वर्क जो रह गया माइनस कर देते हैं ना, तो आपके सामने रह गया बाईस काम। बाईस काम इसने कितने दिन में किया, ग्यारह दिन में, तो बाईस बटे ग्यारह यानी कि इसकी एफिशिएंसी कितनी आई, दो की एफिशिएंसी आ गई। दो की एफिशिएंसी किसकी, सी की एफिशिएंसी जो है वो दो की दो की आ गई। तो यही पूछा है कि सी पूरे काम को कितने दिन में करेगा, तो अड़तालीस यूनिट वर्क है, दो की एफिशिएंसी है, तो चौबीस दिन जो है वो सी को लग जाएंगे उस काम को कंप्लीट करने में। तो ये हो गया आपके सामने ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। ऐसा ही क्वेश्चन जो है हम, अरे खाली छोड़ दिया क्या, ऐसा ही क्वेश्चन हम ट्वेंटी फोर्थ में करने वाले हैं। क्वेश्चन पढ़िए और इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करिए। तो चलिए मैं आपको करवा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर बोला गया है A plus B can do a work in twelve days while B plus C in twenty by three days. देखिए ये आपको मिलेगा छः सही दो बटे तीन, ठीक है, छः सही दो बटे तीन, वो मैं यहाँ पर टाइप नहीं कर पा रहा था इसलिए ट्वेंटी बाय थ्री ही कर दिया मैंने सीधा। तो यहाँ पर आपके सामने एक मिनट एक मिनट कहाँ गया, हाँ ओके, आगे मिलेगा work is completed by A B C by working three four seven days respectively.
मतलब देखिए ए जो है वो चार दिन तक, ए जो है वो तीन दिन तक काम करेगा, बी चार दिन तक काम करेगा और सी सात दिन तक काम करेगा। बोला गया है find in how many days A alone would complete the whole work. भाई बताइए कि ए अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। जो आपके सामने काम दिया गया है, वो जो स्टेटमेंट है, जो भी आपके काम की चीज़ है उसको बाहर निकालिए। तो भाई साहब जो काम की चीज़ है वो ये है कि ए प्लस बी दिया है, ए प्लस बी दिया है, एक मिनट यहाँ डेज लिख लेते हैं, यहाँ वर्क लिख लेते हैं, वर्क बोले तो यहाँ पर एलसीएम एक तरीके से, और यहाँ पर हम एफिशिएंसी लिख लेते हैं, ठीक है। अब ए प्लस बी जो है वो काम को कर रहे हैं बारह दिन में और बी प्लस सी उस काम को कर रहे हैं बीस बटे तीन दिन में। इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो देखिए आपको फ्रैक्शन में अगर कोई वैल्यू दी है, देखिए इन दोनों का एलसीएम लेना है तो इन दोनों का एलसीएम लेना है तो जो अगर फ्रैक्शन में दी गई तो उससे आप डरिए मत, इसको छोड़ दीजिए, आपको ऊपर वाले का एलसीएम लेना है। बाकी जब हम एलसीएम एचसीएफ करेंगे तो बहुत अच्छे से चीज़ को समझाऊंगा कैसे करते हैं चीज़। तो अभी इस चीज़ को समझिए, जो आपको बोला गया एलसीएम लेने का तो ऊपर वाले का एलसीएम लीजिए। तो बारह और साठ का, बारह और बीस का जब आप एलसीएम लोगे तो साठ आएगा। तो एलसीएम जब आपने साठ ले लिया तो इसके बाद जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी इसको यहाँ पर हम डिवाइड करेंगे साठ को बारह से, तो यहाँ पर आएगा आपके सामने पाँच, यहाँ पर आएगा आपके सामने नौ। तो ये आ गया आपके सामने एफिशिएंसी। ये नौ कैसे आई भाई साहब, साठ के नीचे हम बीस बटे तीन लेके गए तो तीन ऊपर चला गया, इसने इसको जीरो से जीरो, तीन यहाँ पर, तो नौ यहाँ पर आपके सामने एफिशिएंसी आ गई। तब ये देखिए ए बी और सी, ए जो वो तीन दिन, बी चार दिन, इस बी को सही लिख लेते हैं, और सी सात दिन। अब इंडिविजुअल एफिशिएंसी तो है नहीं भाई साहब, इंडिविजुअल एफिशिएंसी नहीं है तो इसी से काम करवाना पड़ेगा, ऐसे ही काम करवाना पड़ेगा। तो एक काम करिए ना, ए प्लस बी को एक बार आप दोनों को एक साथ ले आइए, इन दोनों को एक साथ ले आइए तीन दिन तक। तो ये तीन दिन तक यानी कि तीन दिन इसको दे देंगे तो एक दिन इसके पास बच जाएगा, ठीक है। तो एक काम करिए, ए प्लस बी ने चार दिन तक, ओ, तीन दिन तक काम किया, कितने की एफिशिएंसी से, पाँच की एफिशिएंसी से, तो पंद्रह काम इन्होंने कर दिया। अब एक दिन इसके पास बचा है तो एक दिन इसका ले लीजिए, इसके पास छः दिन बच जाएंगे। तो देखिए छः दिन इसके पास बच जाएंगे, तो ऐसा करिए B plus C, B plus C ने एक दिन तक काम किया, कितने की एफिशिएंसी से, नौ की एफिशिएंसी से, तो नौ काम यहाँ कर दिया इन्होंने, तो बांद्रा और नौ हो गया आपके सामने चौबीस, तो चौबीस काम ये कंप्लीट कर चुके हैं। यहाँ पर आपके सामने बच गया छत्तीस काम। ये छत्तीस काम जो है वो सी कर रहा है छः दिन में, क्योंकि इसके पास छः दिन ही तो बच गए ना, सी के पास छः दिन ही तो बच गए। ये छत्तीस काम जो है वो सी ने किया छः की एफिशिएंसी से, तो या, ओ, छः की एफिशिएंसी से नहीं, छः दिन में किया, तो छत्तीस काम छः दिन में किया, तो यानी इसकी एफिशिएंसी कितनी निकल कर आई, छः निकल कर आई। तो सी की एफिशिएंसी छः है, माइनस छः करिए तो आपके सामने कितना आएगा, तीन।
तो दो बी की एफिशिएंसी निकल कर आएगी तीन। अब ए प्लस बी पाँच है, जिसमें से बी तीन है, तो ए कितना आएगा आपके सामने, ए दो निकल कर आएगा। तो पूछा गया है कि ए कितने दिन में करेगा, तो भाई साहब टोटल वर्क आपके सामने साठ है, ए की एफिशिएंसी दो निकल कर आई, तो ये आपके सामने काम करेगा थर्टी डेज में। तो ये हो गया आपके सामने ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन। ओके, तो यहीं तक थी ये वीडियो। पार्ट थ्री के अंदर हम बाकी क्वेश्चन को अब धीरे धीरे करेंगे, ऐसा नहीं कि एकदम से ही बहुत सारे क्वेश्चन ले। आज मुझे लग रहा है कि मैंने कुछ ज़्यादा ही क्वेश्चन ले लिए, कुछ कम क्वेश्चंस मुझे लेने चाहिए थे ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आता। कोई ना, देखिए टाइम मुझे कम मिल रहा है इसलिए मैं ज़्यादा क्वेश्चन एक बार में करवाने की कोशिश कर रहा हूँ, बट कोई ना, अगली वीडियो के अंदर मैं कम क्वेश्चंस रखूँगा। वीडियो भले ही ज़्यादा बन जाए कोई बात नहीं, लेकिन कम क्वेश्चंस के साथ उस वीडियो को बहुत अच्छे से करने की हम कोशिश करेंगे, उन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से करने की कोशिश करेंगे। वीडियो पसंद आई तो बेशक मुझे बताइए आपको ये पसंद आई तो कैसे बता सकते हैं। अरे भाई साहब वो लाइक का बटन है ना, उसके द्वारा कमेंट सेक्शन ओपन है, अपने डाउट आप लिख सकते हैं कि आपको क्या समझ में नहीं आया। डेफिनेटली उसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो मैं बना दूंगा, या उस क्वेश्चन, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के ऊपर आप लोगों के लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching.